अच्छा मालब फूरा राम जी का अन्मान जी का स्टोरी सुनाओ तो क्या क्या हुआ था तो पहले राम जी का स्टोरी है राम को नहीं राम की कहानी है सुनाओ में जिए राम हूं शीता लच्मन को अधी नहीं एक अड़ोडिया के राजा थे और राम की मंभी और डो बेन ने बेजना था जबी जंगल में आये थे राम सीता और लच्मन गई थे तो एक घर देख था जब हनमान जी एक जंगल में थे और हनमान जी और देख थे सीता देखे था जियां पे वो जैनमन था जबी राम भागते भागते और डैनूस मारा और एक डैनूस मना एक राच्छस्ती आये था तर लच्छमन गया तरा लच्छमन सीते बुरा रहा था तब एक देखा था जब बाबा आय तो वो रावन था तब सीता को पकड़के ले गया था और रावन ने सीती का साड़ा समान चुरुआ लिया और रावन अपने में राजा ने मां को पड़ा दिया था और हनमान जी के पास राम के पास गए थे जब हनमान जी के लिए राम और शीता को मड़क करने गए थे मैं बटाता हम अनमान जी जब एक सवंद मान में गए थे जब हनमान जी फुक्री के पास गए थे और हनमान जी एक उड़ गए गए थे और शीता को अंकुट देया था हनमान जी को फिर रावन का लंका जल गए थे पूरा पूरा जल गए थे हां पूच जब हनमान जी पूच से एक गोमा गोमा के पैठे थे पालतीस से तो लाहनमान जी की पास आय थे और हनुमान जी ने एक राम को अंकुट देया था जब हनुमान जी यहां पे खड़े वटे राम देख रहे थे ज़र सनर्व की रान में गए थे और सारे पट्र में वो दिख चोक में लखाई जैसी राम और सारे पट्र में जैसी राम दिखे है जब हनुमान जी रंका के राजा में गए थे हैं हम एक रच्मन को रावन ने एक डनू चलाय तीर और रच्मन में तीर में लग गया जब हनुमान जी पैणले कराये और हनुमान जी ने लंच्मन के लिए एक पैणल लाए और एक पेड़ लाए उसकी पेट में और फिटीक हो गया और रच्मन ने तीर चलाय थे एक राच्छ की力락 कि दरव अभिए एग राच्ष को गुजा दिया अपने बंडुक से तो दिया था बंडुक की घड़ा जोर गया तो रॉम ने दन उचलाइटी उसकी गड़न में उसकी हाट में डोवाट में और पाओ में उसकी पेढ में और ये सही है यहां से रावन के पेज में माड़ो यह रावन एक दूसरे दनु चिडाया और एक रावन मर गया मर गया रावन यह मालव को सब बता यार अरी गुड़